दीपोत्सव पर हर तरफ उल्लास नजर आ रहा है। वहीं सीतापुर के बाढ़ग्रस्त इलाके में किसान बेहद मायूस है। दीवाली से ठीक पहले किसानों का दिवाला निकल गया है। बेवक्त अचानक आई बाढ़ से फसलें तबाह हो गई हैं। किसानों के घरों तक अन्न पहुंचा ही नहीं। किसानों की समझ में नहीं आ रहा कि वो अपनी बर्बादी का मातम मनाएं या दीवाली। तबाही की टीस मन में लिए किसान इस उम्मीद से अपने खेतों की सफाई में लगे हैं ताकि उन्हें अगली फसल ही मिल जाए। ये दर्द रेउसा इलाके में सरयू के कछार में बसे सैकड़ों गांवों में रहने वाले हजारों किसानों का है। अक्टूबर माह के आखिर में आई बेमौसम बाढ़ ने किसानों की खुशियां, उनके सपनों, उम्मीदों को तहस नहस कर डाला। आज धनतेरस के दिन जब हर कोई कुछ न कुछ खरीदने के लिए बड़े उत्साह से बाजार का रुख कर रहा है, रेउसा के बाढ़ग्रस्त इलाके के किसान अपने खेतों की सफाई में जुटे हुए हैं। eye india ने ग्राउंड जीरो पर पहुंचकर बाढ़ प्रभावित इलाकों के किसानों का मन टटोला तो उनका दर्द छलक पड़ा।
अब ये फसल तो खराब हो गई बाढ़ के पानी आने से, और अब इसको खेत से बाहर निकालना है और बाहर निकाल के जो है इसको खेत की सफाई करनी है, अगली फसल की तैयारी करनी है। अब कैसे करके जीवन यापन तो करना ही है। अब हमारी फसलें तो बर्बाद ही हो गई हैं, धन रह नहीं गया, केवल धन की तेरस रह गई है कहने को। तो अब फीकी हैं दीपावली, अब मनाई जाएंगी।
हमारा धान खराब हुआ है। अगर मतलब अक्सर दीवाली उनकी होती है जहाँ मतलब उनके धान वान कटे होते हैं और ये खुशी का टाइम होता है, और हमारे ऊपर इतनी मुसीबत चल रही है, इसलिए आज हम यहाँ पे अपने धान वान देख रहे हैं। हाँ, इसलिए फसल तो हमारी अब जो ख़राब हो गई है उसको तो हम भूल गए। अब आगे हम धान वान की तैयारी करेंगे, जैसा अभी खेत है सुखा के आगे।
लोग त्योहारों की खुशियां मनाते हैं, लेकिन गांजरी इलाके में खेतों में पानी भरने से लोगों की फसलें बर्बाद हो गई हैं। लोग धनतेरस के दिन जब उन्हें मिठाई और नए कपड़ों के साथ बच्चों के साथ खुशियां मनानी चाहिए, खेतों में अपनी सड़ी हुई फसल को बाहर निकालकर नई फसल तैयार करने की उम्मीद में खेतों की सफाई कर रहे हैं। लोगों को उम्मीद है कि अगर इनका खेत जल्दी सूख गया तो वो आने वाली फसल की तैयारी कर लेंगे। बाढ़ आने से उनके खेतों में उड़द, गन्ना, धान सभी फसलें नष्ट हो गई हैं। आज दीपावली का त्यौहार उनके लिए बेकार हो रहा है। वह लोग कह नहीं पा रहे, रो रहे हैं। अपने त्यौहार के लिए उनके पास कोई समय नहीं है। eye India के लिए कैमरा पर्सन नवनीत के साथ अम्बरीश मिश्रा की रिपोर्ट।